सीबीसी बोड़ एक्जाम 2024 के स्वांटो फिजिक्स का यार एक्जाम आपका काफी नस्दीक आ रहा है तो सीबीसी की प्रिप्रेशन भी आप लोग चालू कर चुके होगे तो यार आप लोग को यार फिजिक्स का हर एक चाप्टर का वेटेज पता होना बहुत जरूरी है ठी है तो मैं आप लोग को पूरा वेटेज बताऊंगा तो वीडियो में लास तक बने रहा हो चैनलों को सब्सक्राइब कर लो टीक है तो देखो इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड इसमें आपका दो पाट आ जाता है यार आपका एक इलेक्ट्रोशाटिक और एक कैपैस से चार माक का सवाल आएगा मैगनेटिसम और मैटर से साथ माक का सवाल आएगा इलेक्ट्रो मैगनेटिक इंडक्शन से छे माक का सवाल आएगा अल्टरेटिंग करेट से पाच माक का सवाल आएगा यह अलग अलग चाप्टर है पर यह पूरा का पूरा इसी में आता है ठी है समझ गया होगे electromagnetic wave electromagnetic wave से 3 mark का सवाल आएगा optics में 2 भाग होता है ray optics wave optics ray optics से 9 marks के लिए wave optics से 14 marks के लिए wave optics एक अच्छा weightage रखता है तो इसे पर जरूर ध्यान देखिक है dual nature of radiation and matter में dual nature of radiation से 4 mark के लिए dual nature of matter से 2 mark के लिए तो देखो बचे radiation करके जाते हैं matter करके ही नहीं जाते हैं तो matter पे भी देखो ध्यान दो 2 mark का confirm उससे सवाल आना ही आना है atom नुक्लिया में atom से 3 mark के लिए nuclear से 5 mark के लिए ठीक है electronic device में semiconductor electronics से 8 mark का सवाल पूछे जाएगा तो एक अच्छा weightage है भाई अगला है communication system तो communication system से 5 mark का सवाल कुल मिला के पूछा जाएगा तो यह पूरा weightage रहेगा आप लोग का यार cbsc physics 12 board exam 2024 का तो वीडियो पस्था है वीडियो को लाइक करेंगे चैनल को फटाबर सब्सक्राइब करेंगे वीडियो इन करता हूँ